Hi hello everyone, welcome and welcome back to my YouTube channel. मैं हूं हर्षिका एंड आज मैं आप लोगों से डिस्कस करने जा रही हूं कुछ बहुत ही ज़्यादा sensitive. So this video is requested. मुझे कमेंट करके पूछा गया था, सो मैंने सोचा, मुझे अच्छा लगा कि हाँ ठीक है, इस पर एक वीडियो बनाया जा सकता है। तो uh, मैंने सोचा कि हाँ डिस्कस करते हैं, बट इसके लिए मुझे बहुत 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 ज़्यादा गट्स की ज़रूरत थी, क्योंकि ऐसे ओपनली पब्लिक में बताना, डिस्कस करना, एक एज अ स्टूडेंट, जब आप स्टूडेंट हो एंड आपने खुद एग्ज़ाम अपीयर किया है एंड आप सब कुछ जान रहे हो एग्ज़ाम के बारे में, रिजल्ट के बारे में, लाइक क्या होगा, कैसा होगा। सो uh, इसको डिस्कस करना एक uh, बहुत बड़ी चीज़ है। सो बट आप you all are my family, तो मैंने सोचा कि हाँ क्यों नहीं आप लोगों के साथ डिस्कस की जाए बातें, एंड जो होगा ऐसा होगा, सब अच्छा होगा। इसी आ, इस होप के साथ मैं आप लोगों के साथ ये डिस्कस करने जा रही हूँ। सो आ, मुझे जो कमेंट किया गया था तो पूछा गया था कि मैम आप अपने इंडिविजुअल मार्क्स जो है हम लोगों के साथ डिस्कस कर सकते हो जो आपने एग्ज़ाम दिए हैं CA final नवंबर 2022 के। सो, मैं एक रेंज आपको बताऊंगी कि what I expect from this exam. Although जो एग्ज़ाम है वो आ, हमारे CA final का एग्ज़ाम था, CA final group 2 का। मेरा जो CA final group 1 का एग्ज़ाम है वो क्लियर है। And CA final group 2 से मैं क्या एक्सपेक्ट कर रही हूँ उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो डाल रखी थी, बट इंडिविजुअल सब्जेक्ट वाइज जो मार्क्स हैं वो मैंने डिस्क्लोज़ नहीं किए थे कि क्या मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि इंडिविजुअल पेपर से मुझे कितने कितने मार्क्स मिल सकते हैं। ऑल्दो जो आ, मैं मतलब डिस्कस करने जा रही हूँ ये एज़ पर my opinion है, जैसा मैंने एग्ज़ाम दिया है, जैसा मैंने कॉपी में लिखा है, क्योंकि पता होता है ना कि जब आपके पास पेपर आता है कि हाँ आपने पाँच नंबर के लिए कितने लाइक पाँच नंबर का अगर आपसे क्वेश्चन पूछा गया तो आपने कितने अच्छे से उस क्वेश्चन को प्रेजेंट किया है, या फिर आपने उस क्वेश्चन में क्या लिखा है, ये सब आपको पता होता है। एंड ये भी पता होता है कि कितना हमने सही लिखा होगा एंड कितना गलत लिखा होगा। कुछ रिलेट करके लिख देते हैं कभी कभी, कुछ जो है लाइक हम थोड़ा बहुत गेस करके लिखते हैं, तो लाइक ऐसे पेपर अटेम्प्ट होता है। एंड मेरा जो लाइक स्ट्रेटजी होता है एग्ज़ाम देने का, हमेशा से सिर्फ मैं इतना फोकस करती हूँ कि जो हंड्रेड मार्क्स का अटेम्प्ट कर पाऊँ, जो हंड्रेड मार्क्स का पेपर मेरे पास आया है तो मेरा कोई भी पेपर छूटे ना। मैं ये इंश्योर करती हूँ कि हाँ सौ नंबर का जो है वो मैं पेपर में लिख के आऊँ। एंड सबको ये पता होता है कि हाँ सौ नंबर का किसी को नहीं आता है, बट ये है कि हाँ कुछ ना कुछ होता है ना कि हम कुछ ना कुछ लाइक एक्सपेक्टेशन के हिसाब से या फिर कुछ जो हमने पढ़ा है थोड़ा सा इधर उधर से मिक्स करके सब कुछ वो लिखने की कोशिश करते हैं कि हाँ ऐसा होता है कि हंड्रेड मार्क्स का जो होता है कि कभी किसी को पूरा हंड्रेड मार्क्स का पेपर नहीं आ सकता। तो मैंने जो CA final group 2 का एग्ज़ाम था, लाइक SCMPE हो गया, DT हो गया, IDT हो गया, एंड मेरा जो ओपन बुक एग्जामिनेशन में मैंने पेपर सेलेक्ट किया है that is a paper six D economic law. तो मैंने चारों पेपर में जो हंड्रेड मार्क्स का क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है, हंड्रेड मार्क्स पूरा कॉपी में लिखा है। सो, अब what I expect from these paper, तो वो मैं बताऊंगी। तो स्टार्ट करती हूँ SCMPE से। तो अगर मैं SCMPE की बात करूँ, जो हमारा कॉस्टिंग है, costing practical and theory mix का सब्जेक्ट है एंड दोनों मिक्स जैसा ही पेपर में आया था, ये स्टडीज़ भी थी। एंड मैं SCMPE से क्या एक्सपेक्ट कर रही हूँ, तो मैं एक रेंज बताती हूँ। जो SCMPE का पेपर हुआ था मेरा वो ठीक हुआ था। सो, जो इसका रेंज है वो मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ fifty to fifty five, like fifty से फिफ्टी फाइव या प्लस भी हो सकता है। सो, मैं इतना एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि हाँ पचास से पचपन नंबर जो है वो मेरा SCMPE में आ सकता है। सो, क्योंकि SCMPE का पेपर जो था वो टफ भी था लाइक, बट मेरा क्या था कि हाँ मैंने हंड्रेड मार्क्स का अटैम्प्ट कर लिया था। सो, मेरे लिए पेपर जो था लाइक मुझे लगा कि हाँ मेरा SCMP का पेपर जो है अच्छा हुआ है। एंड नेक्स्ट मैं Economic Laws की बात करती हूँ, जो कि ओपन बुक एग्जामिनेशन एंड हमारा ओपन बुक एग्जामिनेशन है, तो सबके डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट सेलेक्ट किए होंगे। तो लाइक जो मैंने सेलेक्ट किया था वो मेरा था paper six D economic law. And economic law में भी मैंने हंड्रेड मार्क्स का क्वेश्चन जो है वो अटेम्प्ट किया था। And what I expect from economic law, economic law का पेपर जो है वो मेरा अच्छा हुआ था एंड के स्टडीज़ भी मिल गई थी। सो, मैं इसमें सिक्सटी प्लस जो है वो एक्सपेक्ट कर रही हूँ। लाइक Economic Laws में मैं एग्जाम्पशन एक्सपेक्ट कर रही हूँ एंड I hope कि हाँ मुझे एग्जाम्पशन मिल जाए Economic Laws में, क्योंकि दिस टाइम Economic Laws का पेपर जो था वो ईजी भी था, मैनेजेबल था, तो ये सिक्सटी प्लस मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ इसमें। एंड नेक्स्ट मूव करते हैं DT। DT से मुझे बहुत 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 ज़्यादा डर लगता है। एंड DT का जो पेपर था वो मतलब लाइक जो सिलेबस है वो भी बहुत ही ज़्यादा वास्ट है। एंड मैं एग्जामिनेशन हॉल में जाने से पहले भी मैं डर रही थी कि हाँ DT का पेपर कैसा आएगा एंड क्या होगा मेरा, क्या नहीं होगा। सो, जैसा मैं इतना डर रही थी जब मुझे एग्जामिनेशन हॉल में जब मुझे पेपर मिला, then I realise कि DT का पेपर मुझे बहुत टफ लग रहा था। एक्चुअल में टफ था कि नहीं था, या फिर हो सकता है अकॉर्डिंग टू my preparation वो DT का पेपर मुझे बहुत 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 ही ज़्यादा टफ लगा। And I was like blank कि हाँ DT में मुझे क्या आता है क्या नहीं आता है, लाइक ऑल MCQs and जितने भी सेवेंटी मार्क्स के क्वेश्चन का मुझे डिस्क्रिप्टिव का आंसर करना था वो सब कुछ। सो DT के लिए मैं बहुत, जब मैं एग्जामिनेशन हॉल से भी निकली तो I was like, जैसे होता है ना कि शॉकिंग हो आपके लिए कि हाँ आप इतनी पढ़ाई करके आए हो एंड आप पेपर मैनेज नहीं कर पा रहे थे, या फिर जो भी था उस टाइम DT के पेपर में, I don't know. So DT से मुझे बहुत कुछ एक्सपेक्टेशन नहीं है। तो लाइक जो DT पे मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ वो फोर्टी फोर्टी फाइव प्लस ऐसा ही मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि हाँ जो रेंज है वो फोर्टी से फोर्टी फाइव के बीच में मेरे मार्क्स रहेंगे DT में। सो नेक्स्ट मैं अगर IDT की बात करूँ तो IDT जो है प्रिपरेशन मैंने की थी एंड अच्छे से की थी। एंड IDT का जो एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आया, लाइक IDT का पेपर मेरा ठीक हुआ था। एंड IDT में मैं कितने मार्क्स एक्सपेक्ट कर रही हूँ, लाइक IDT का जो MCQs था थोड़ा सा ट्रिकी था एंड जितने भी सेवेंटी मार्क्स का जो आया था वो मुझे मैनेजेबल लग रहा था। सो IDT का पेपर मेरा अच्छा हुआ है, तो IDT में मैं फिफ्टी फिफ्टी फाइव प्लस जो है वो एक्सपेक्ट कर रही हूँ। So this is my expectation all about like group two के लिए। एंड आई होप कि हाँ जो मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ उस हिसाब से रिज़ल्ट आ जाए, उससे भी अच्छा रिज़ल्ट आ जाए। अगर मैं होप ही कर रही हूँ तो मैं अच्छा ही सोचूंगी अपने लिए कि हाँ जो भी आए वो अच्छा आए। एंड लाइक uh, जो मेरा इस बार का रिज़ल्ट रहा है वो लाइफ चेंजिंग रिज़ल्ट रहा है, क्योंकि this is CA final का मेरा फाइनल ग्रुप का रिज़ल्ट है एंड ऑफ कोर्स ये रिज़ल्ट जो होगा वो लाइफ चेंजिंग ही होगा। So this all about my expectation. तो आप लोग uh, जब भी uh, देखना ये वीडियो तो प्लीज़ मुझे ऐसे कमेंट मत करना लाइक कि मैम आप इसमें इतना एक्सपेक्ट कर रहे हो, ये पेपर तो ईजी था, मैम आप इसमें इतना एक्सपेक्ट कर रहे हो, ये पेपर तो टफ था, लाइक दिस. तो क्या होता है ना कि आपने किस हिसाब से पढ़ाई की है एंड आपने किस हिसाब से पेपर लिखा है, ये वेरी करता है पर्सन टू पर्सन। लाइक मेरी प्रिपरेशन के हिसाब से हो सकता है जो पेपर मुझे टफ लगे वो आपको ईजी लगे, या आपके प्रिपरेशन के हिसाब से ऐसा भी हो सकता है कि जो पेपर आपको ईजी लग रहा हो वो पेपर मुझे टफ लग रहा हो। सो इट्स ऑल अबाउट कि प्रिपरेशन की आपकी प्रिपरेशन कैसी है उस पेपर के आ, आ, मतलब उस पेपर के लिए एंड आपने कितने अच्छे से प्रेजेंट किया है, क्योंकि जब हम आंसर लिखते हैं तो हमें पता होता है कि हम क्या लिख रहे हैं, थोड़ा भी उस क्वेश्चन से वो रिलेट कर पा रहा है या नहीं रिलेट कर पा रहा है, तो इन सारी चीज़ों की नॉलेज हमें होती है, क्योंकि इतना सारा सिलेबस हम पढ़ते हैं तो हाँ हमें पता होता है कि हाँ क्या सही है क्या गलत है। बट स्टिल हंड्रेड मार्क्स का जो एग्ज़ाम में अटैम्प्ट करना होता है तो हम जो है बहुत कुछ अपना परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन लगा के उस क्वेश्चन का आंसर करने की कोशिश करते हैं। सो, मैंने अपना बेस्ट दिया है एंड uh, मैं होपिंग फॉर बेस्ट। मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि हाँ इस बार ना लाइक जो हमारा अपकमिंग ईयर है 2023 उसमें कुछ अच्छा हो एंड लेट्स सी क्या होता है क्या नहीं होता। So whatever I expect from this November 2022 exam, तो वो सब कुछ मैंने बता दिया एंड आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। एंड प्लीज़ अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा एंड इन केस कोई भी क्वेश्चन हो कुछ भी हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video.